So hello everyone, welcome back to my channel Achiever BSEB. दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का ढेरों स्वागत है Achiever BSEB यूट्यूब चैनल्स में, ठीक है। आज हम लोग बात करने वाले हैं मेरे प्यारे दोस्त बच्चों की class-10th social science यानी कि समाजिक विज्ञान का most VVI important objective questions का पार्ट नंबर सेवन लेकर आए हैं, ठीक है। पार्ट सिक्स तक ऑलरेडी हो चुका था जो कि प्लेलिस्ट बना गया है। आज हम लोग पार्ट नंबर सेवन लेकर आए हैं दोस्तों। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं बिना ज़्यादा समय इधर उधर गवाए हुए। दोस्तों यदि पहली बार आप लोग चैनल्स पर आए हैं ना तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस ऑन कर दीजिए, ठीक है। और आपसे रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को शुरू से लेकर अंतिम तक देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, तभी तो आपको पता चलेगा कि आखिर सर क्या-क्या बताएं, वो क्या खास बात है कि इस वीडियो को बनाया गया है, ठीक है। तो चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन बाबू क्या लिखा गया है कि प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? तो पहला का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ था बाबू, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन से सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप भी जब भी आप Google पर Search कीजिए ना तो सिर्फ Achiever Education आपको Search करना है, ठीक है, Google पर इसका PDF लेने के लिए, ठीक है। बहुत सारे मेरे प्यारे दोस्त बोलते हैं सर, कॉल भी करते हैं, मैसेज भी करते हैं, जहाँ तहाँ बोलते हैं कि सर भैया PDF कैसे मिलेगा सर। तो बाबू आप लोग को बोला जाता है, हर एक बार बोला जाता है, तो आपको Google पर सिंपली Search करना है बाबू। आप लोग को कहाँ Search करना है, Google पर आप Search क्या कीजिएगा, Achiever Education, Achiever Education search कीजिएगा ना, वहां पर इसका आपको वेबसाइट मिल जाएगा, W W dot the Achiever Education dot com करके इसका वेबसाइट है। वेबसाइट पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही वेबसाइट पर आप क्लिक कीजिएगा ना, वेबसाइट जाके ओपन हो जाएगा। वेबसाइट ओपन होने के बाद आप लोग को class-10th में चले जाना है। टेंथ में जाने के बाद वहां आपको Objective questions में चले जाइए, फिर social science में चले जाइए, वो तमाम सब सु-, सब सुख सुविधा वहां पर उपलब्ध है। चलिए हम लोग सेकंड नंबर क्वेश्चंस, ज्यादा समय इधर उधर नहीं गंवाना है, मेन पॉइंट मेन बात पर आपको समझाया जाता है सिर्फ वीडियो में ही, ठीक है। बिहार में बालू मिश्रित जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं? दूसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, रतेली मिट्टी या दियारा की मिट्टी या वांगर मिट्टी या रेलर टाइल मिट्टी। तो क्या हो जाएगा दूसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, दियारा की मिट्टी। बिहार में बालू मिश्रित जलोढ़ मिट्टी को क्या कहते हैं, दियारा की मिट्टी दोस्तों, गंगा जी के उस पार, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चंस नंबर थ्री की बात करते हैं। क्वेश्चंस नंबर थ्री क्या लिखा गया है, ये सब जो क्वेश्चंस है ना, इसी से क्वेश्चंस लड़ेगा, इसी से क्वेश्चंस आएगा, श्योर हो, ठीक है। आप अच्छे से स्टडी कीजिए और इसी से क्वेश्चंस लड़ेगा भी। ये बहुत सारे क्वेश्चंस जो है ना, ये पिछले साल प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस है और ढेरों सारे क्वेश्चंस को नया पैटर्न, नया क्वेश्चंस बनाया गया है ताकि विद्यार्थी को कहीं भी कोई दिक्कत का सामना करना ही नहीं पड़े, ठीक है। तो तीसरा नंबर क्वेश्चंस क्या लिखा गया है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो तीसरा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, पांच जुलाई। पांच जुलाई को ना विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर की बात करते हैं। फोर्थ नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है, काजीरंगा। क्या लिखा गया है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो फोर का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, असम राज्य में। असम राज्य में राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, कौन सा? काजीरंगा, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर चलते हैं। क्वेश्चंस नंबर फाइव, आप क्वेश्चंस वीडियो को पूरा अंत तक देख लीजिए, उसके बाद आप PDF लिख के Google पर Search कीजिए, इसे चार से पांच बार छह बार पढ़िए, याद कर लीजिए दोस्तों, बनाते बनाते पढ़ते पढ़ते तो आपको याद हो ही जाएगा, बिल्कुल आसान ही है, ठीक है। निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो पांचवा का सही उत्तर ऑप्शन नंबर फाइव का क्या हो जाएगा, फाइव का आपका सी हो जाएगा, ठीक है। निम्नलिखित में कौन प्राकृतिक संसाधन नहीं है? तो नगर हो जाएगा। फाइव का क्या हो जाएगा, सी नंबर आपका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए क्या लिखा गया है, इनमें कौन राष्ट्रीय महामार्ग सबसे लंबा है? तो सिक्स नंबर क्वेश्चन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर करेक्ट क्या हो जाएगा, इनमें कौन राष्ट्रीय महामार्ग सबसे लंबा है? सिक्स का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका सिक्स का क्या हो जाएगा, A number N H seven. N H seven जो है ना वो सबसे बड़ा सबसे लंबा राष्ट्रीय नेशनल महामार्ग है दोस्तों, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की ओर, हाईवे है, नेक्स्ट क्वेश्चंस क्वेश्चंस नंबर सेवन का बात करते हैं। सेवंथ नंबर क्वेश्चंस में क्या लिखा गया है बाबू, इंदौर, ठीक है, इंदौर पतन किस राज्य में स्थित है? क्वेश्चंस नंबर सेवन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, तमिलनाडु। तमिलनाडु में ना इंदौर पतन सबसे ज्यादा स्थित है, किस राज्य में? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर एट का बात करते हैं। एट नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा गया है देखिए, भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? क्वेश्चन नंबर एट का सही उत्तर ऑप्शन नंबर आपका करेक्ट क्या हो जाएगा, भारत को कुल कितने डाक क्षेत्रों में बांटा गया है? तो डी हो जाएगा आठ में हो, कितना, आठ क्षेत्रों में बांटा गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर नाइन का बात कर रहे हैं। नाइन्थ नंबर क्वेश्चन में देखिए क्या लिखा गया, नाइन्थ नंबर क्वेश्चन से यही है कि वर्षा जल संग्रहण के ढांचों को न हर घर में बनना किस राज्य में कानूनन अनिवार्य है? यानी क्या बोल रहा है आप समझे क्वेश्चंस को। वर्षा जल संग्रहण के ढांचों को, ठीक है, वर्षा जल जो होता है ना वो संग्रह करने के ढांचों को हर घर में बनाना किस राज्य में कानूनन अनिवार्य है? सभी को बनाना ये कानून है, कौन सा राज्य है? तो नाइन का सही उत्तर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा आपका करेक्ट, तमिलनाडु। तमिलनाडु वो एक ऐसा राज्य है जो वर्षा जल के संग, संग्रहण के लिए ढांचों को बनाना अनिवार्य है, वो भी अपने घर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं और ये लास्ट क्वेश्चन से 10-10 क्वेश्चन का सेट बनाया गया है ताकि विद्यार्थी को कोई ज़्यादा प्रेशर हो ही नहीं। दस पच्चीस सेट देख लेंगे, आराम से स्टडी कर लेंगे, अच्छे नंबर सभी को लाना है 450 नंबर से बाबू, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन क्या लिखा गया है, टेन, इनमें से कौन हमारे देश में प्रायः लुप्त हो चुका है? तो दसवां का सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी नंबर या सी नंबर यानी ए नंबर हो जाएगा, चीता, गेंडा नहीं चीता। हमारे देश में प्रायः लुप्त हो चुका है चीता, ठीक है। चलिए हम लोग, आप लोग ना दोस्तों टेलीग्राम से भी जुड़ जाइए मेरे प्यारे छात्र, आपको वहां से जुड़ने से बहुत सारे फायदा मिलेंगे। क्या क्या फायदा है भैया? परीक्षा से जानकारी, updates, news, most VVI important objective questions, subjective questions, PDF, quiz, Menti quiz, website link, application, app, YouTube channels, PDF, वो तमाम चीज़ें सब कुछ यहाँ पर प्रोवाइड किया गया है जो आपको चाहिए, जो विद्यार्थी कमेंट मैसेज करके मांगते हैं वो मांगों को पूरा करते हैं, ठीक है। और जैसे ही आप लोग सी आंसर्स में यहाँ पर आप क्लिक कीजिएगा ना, सभी का आंसर आपको मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है, सभी का आंसर आपको मिल जाएगा। आपको ये Google पर आपको सिंपली Search करना पड़ेगा। क्या Search करना पड़ेगा? यही तो आपको Search करना पड़ेगा, Achiever Education, ये आपको, ठीक है, Achiever Education आप Search कीजिए और सी आंसर्स में पहले क्लिक कीजिए और देखिए सभी का आंसर आपको बारी बारी से पूरा विस्तार पूर्वक अच्छे ढंग से समझाया गया ही है। और अच्छे ढंग से आप लोग स्टडी कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लाइए, बिहार टॉप कीजिए, अपने देश समाज अपने गांव का नाम रोशन कीजिए मेरे प्यारे दोस्त, ठीक है। बहुत बहुत धन्यवाद, आप अच्छे से पढ़िए। कैसा लगा ये वीडियो आप मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स में अवश्य मुझे कमेंट करके बताइए, ठीक है। फिर मिलते हैं आपसे अगले वाले वीडियो में, और आज के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।